नमस्कार, मैं हूं विश्व दीपक, National Herald, Qaumi Awaz और Navjivan की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा के तकरीबन पंद्रह दिन बीत चुके हैं और यह और यात्रा कन्याकुमारी से शुरू होकर के इस वक्त केरल के आसपास, केरल में से गुजर रही है। इस यात्रा में आप यात्रा में चलने के लिए पूरे देश भर से एक सौ सत्रह लोगों को लोगों को चुना गया था। उसमें से एक है शाहनवाज़ आलम। शाहनवाज़ आलम उत्तर प्रदेश कांग्रेस अल्पसंख्यक मोर्चा यानी माइनॉरिटी सेल के अध्यक्ष हैं और इस वक्त पिछले पंद्रह दिनों से वो लगातार इस यात्रा के साथ चल रहे हैं, राहुल गांधी जी के साथ चल रहे हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे, जानेंगे, समझेंगे कि यह यात्रा कितनी आ, आ, इस यात्रा में क्या क्या उन्होंने देखा, कैसे क्या महसूस किया, या यह यात्रा भारत के राजनीतिक भविष्य को किस प्रकार से प्रभावित करने जा रही है। शाहनवाज जी, सबसे पहले आप यह बताइए कि पंद्रह दिन हो चुके हैं इस यात्रा के, आपने एक बतौर राजनेता नहीं, एक भारत के नागरिक के तौर पर, इस यात्रा के एक यात्री के तौर पर आप हमें बताइए कि आपने क्या देखा, क्या महसूस किया।
मैंने ये महसूस किया विश्व दीपक जी कि हम लोग अपने देश के बहुत बड़े हिस्से को जानते ही नहीं हैं, न उसकी संस्कृति को जानते हैं, न वहाँ के लोगों के बारे में जानते हैं, ना लोगों की चेतना के स्तर को जानते हैं। तो ये एक तरह से खुद को भी लोगों के बीच ले जाने और अपने ही जो इस देश के जो दूसरे नागरिक हैं उनसे मिलने जुलने का, उनको समझने की एक तरह से ये यात्रा है। ये बाहर से ज्यादा अपने अंदर की यात्रा है और ये आपको रोज कुछ ना कुछ सिखा रही है, क्योंकि देश में डाइवर्सिटी इतना ज्यादा है और उत्तर भारतीय होने के नाते हम लोग की अपनी एक संकुचित दायरा भी होता है, बहुत मोबिलाइजेशन नहीं है घूमने फिरने का जैसा कि दूसरे जगहों पे है। तो एक नागरिक के बतौर तो सबसे पहले ये अपने आप को तलाशने का, देश के दूसरे लोग जो हमारे नागरिक हैं, हमारे साथ के लोग हैं, उनको समझने की यात्रा है। ये सिखाने वाली यात्रा है।
बिल्कुल, ये सिखाने वाली यात्रा है शाहनवाज जी, लेकिन आप ये समझाइए हमें, एक हम आपसे कुछ वो छोटे छोटे इंस्टांसेस, छोटी छोटी घटनाएं, वो एनेक्डोट्स जानना चाहेंगे, सुनना चाहेंगे, हमारे दर्शक भी जानना चाहेंगे, जो आपने पिछले पंद्रह दिनों में देखा है, महसूस किया है, आप उनसे गुजरे हैं और जिन्हें जानना बताना जरूरी है इस देश के लिए।
देखिए, एक चीज जो हमने देखा तमिलनाडु में भी और केरल में भी, अभी हम लोग त्रिशूर में हैं और यहाँ से धीरे धीरे कर्नाटक की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। मैंने ये देखा कि यहाँ जो बैनर लग रहे हैं या जो भाषण दिया जा रहा है उसमें सिर्फ राहुल गांधी का जिक्र नहीं है, उसमें महात्मा गांधी का भी जिक्र है, जवाहरलाल नेहरू। आपको चूंकि भाषा तो समझ में आती नहीं है, लेकिन आपको जो भी भाषण दे रहा हो या माइक लगा हुआ हो, कहीं रिकॉर्डेड आवाज भी हो, तो हर दो मिनट पे आपको गांधी, नेहरू, पटेल, मौलाना की आ, का जिक्र भाषणों में दिख रहा है। यानी कि इतिहास की जो समझ है वो बहुत गहराई तक है। यहाँ पे आपको ऐसे राह चलते हुए बहुत सारे लोग मिल जाएंगे जो गांधी बने हुए हैं, जो सुभाष चंद्र बोस बने हुए हैं। तो ये इतिहास की जो समझ है और खास तौर से नेहरू परिवार के प्रति जो आकर्षण है उसको भी दिखाता है। जैसे नॉर्थ इंडिया में सिर्फ राहुल गांधी पे बात हो सकती है, लेकिन यहाँ जब हम आ रहे हैं तो यहाँ इंदिरा गांधी के पोते हैं या नेहरू जी के ग्रैंडसन हैं, ये बात बार बार बताई जा रही है। तो ये जो रिश्ता है यहाँ के लोगों से इस परिवार का, वो पीढ़ियों वाला है। नॉर्थ इंडिया में ये नहीं दिखता है। यानी कि आप कह सकते हैं कि जहां भी हम लोग हैं यहाँ चीजों को बहुत समग्रता में देखने की आदत है, संस्कृति रही है, और इसीलिए शायद भारतीय जनता पार्टी के लिए अब तक यहाँ घुस पाने का बहुत अवसर नहीं मिला। दूसरी चीज की पॉलिटिक्स यहाँ पे या तो लेफ्ट है या सेंटर टू the left है, इसीलिए और किसी के लिए बहुत स्पेस नहीं है, जो नॉर्थ इंडिया में हम लोगों को देखने को नहीं मिलता है। तमिलनाडु में जो एक हमने चीज जो महसूस की वो ये था कि कहीं ना कहीं आम लोगों में, खासतौर से महिलाओं में, आ, ये एक गिल्टी फीलिंग है या अफसोस है कि राजीव जी की हत्या उनके राज्य में हुई थी। महिलाओं में बहुत ज्यादा मैंने देखा कि इस परिवार को लेके बूढ़ी औरतों में, यंग लड़कियों में, महिलाओं में बहुत ज्यादा आकर्षण है।
तो जो पॉलिटिकल ऑब्जर्वर्स हैं शाहनवाज जी, वो ये अनुमान लगा रहे हैं कि महिलाओं के बीच में राहुल गांधी की जो बढ़ती हुई लोकप्रियता है वो एक अलग वोट बैंक बनती जा बनेगी आगे चल करके। आपका क्या असेसमेंट है, आपने क्या महसूस किया?
वोट बैंक बनेगा ये एक अलग मसला है, लेकिन आ, हर आदमी अपने को इस परिवार से जुड़ा महसूस कर रहा है। जैसे एक जो नॉर्थ इंडियन दिमाग है हम लोगों के लिए, हम आ, ये एक तरह से दुखद है कि हम लोगों के लिए जो हिंदुस्तान का कॉन्सेप्ट है वो बेसिकली नॉर्थ इंडिया तक सीमित रहता है, लेकिन यहाँ करके पता चला, यहाँ के कुछ लोगों से बातचीत करके कि गांधीयन वैल्यूज का सबसे ज्यादा अगर किसी राज्य में असर रहा है ट्रेडिशनली भी, तो वो केरल रहा है। हम लोग ऐसे कई जगहों पे गए, रुके, जहाँ पे गांधी जी उन्नीस सौ चौंतीस में कभी आकर रुके हैं, कभी उन्नीस सौ सैंतीस में आकर के रुके हैं। एक ऐसे स्कूल में रुके हम लोग जहाँ उन्होंने दौरा किया था राजा जी के साथ, और एक पत्र भी स्कूल के डॉक्यूमेंट में शामिल है। तो और इसकी एक बड़ी वजह यह है कि नंबूदरी पाद जो बाद में मुख्यमंत्री बने, वो पी सी सी के प्रेसिडेंट थे और गांधी के साथ उनके लोगों में रहे होंगे। वो गांधी वैल्यूज अब तक मैंने जितना देखा है, सबसे ज्यादा अगर मुझे लगता है कि असर है तो साउथ इंडिया में है।
केरल को लेफ्ट वेस्टर्न माना जाता है, लालगढ़, लाल किला बोला जाता है उसको लेफ्ट पार्टियों का। और आमतौर पे जो हमारी राष्ट्र की परिकल्पना है उत्तर भारतीयों की, या हमारे दिमाग में जो राष्ट्र की जो अवधारणा है, उसमें हमारे दक्षिण भारतीय राज्य छूट जाते हैं। आप यात्रा करते हुए आप कह रहे हैं कि वहाँ पे गांधी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है, लोग गांधी को याद करते हैं, गांधी परिवार को भी याद करते हैं। आपको क्या लगा कि उनकी जो राष्ट्र की अवधारणा है या वो राष्ट्र के बारे में जो सोचते हैं, जो उनकी जो, जो परिकल्पना है राष्ट्र के बारे में, वो उत्तर भारतीयों से किस प्रकार से अलग है? क्या वो ज़्यादा समावेशी है, ज़्यादा प्लुरलिस्टिक है?
जी जी, ये ज्यादा समावेशी है। जैसे केरल में ईसाई समुदाय के काफी लोग हैं, मुसलमान भी हैं, और उनके मंदिर मस्जिद एक साथ हैं और ये कारवां गुजर रहा है, सारे लोग आ रहे हैं देखने। और जब हम उनसे बात करते हैं या वो हमसे पूछते हैं कि आप कहाँ के हैं, अगर बताते हैं कि यू पी के हैं, तो वो इस बात को जरूर कहते हैं कि आपके यहाँ की राजनीति बहुत गंदी है, आपके यहाँ वायलेंस बहुत है, जातिगत हिंसा बहुत है, ऐसा क्यों होता है आपके यहाँ? जैसे कल एक महिला मिली थी इत्तेफाक से, परसों जब हम गुजर रहे थे तो रास्ते में जनता दल का बैनर लिए कुछ लोग खड़े थे और उस पर चंद्रशेखर जी का फोटो लगा हुआ था, तो मैं फोटो खींच रहा था और मैंने बताया कि ये मेरे जिले के जी जी ये मेरे जिले के रहने वाले थे।
चंद्रशेखर पूर्व प्रधानमंत्री की आप बात कर रहे हैं।
तो वो लोग बहुत खुश हुए और उन्होंने अपनी बहन के बारे में बताया कि मेरी बहन चंद्रशेखर जी के साथ यात्रा कर चुकी हैं कन्याकुमारी से दिल्ली तक पैदल। फिर वो मुझसे मिलने भी आई और हम लोगों से उनकी शिकायत यही थी कि जब भी वो नॉर्थ इंडिया में आती थी तो देखती थी कि वायलेंस बहुत है, यहाँ के लोग एक दूसरे को पीटते बहुत ज्यादा है। और उन्होंने कहा कि हम चंद्रशेखर से ही बोलते थे कि आपके लोग मारपीट इतना क्यों करते हैं। तो ये बेसिकली समाज का जो अलग अलग प्रक्रिया में जो निर्माण हुआ है उसका ये असर है। और केरल, साउथ इंडिया ज्यादा समावेशी है, ज्यादा टॉलरेंट है। हम देखते हैं कि मंदिर मस्जिद का कोई यहाँ पे विवाद नहीं है, अभी तक नहीं है। कर्नाटका से ये चीजें थोड़ी शुरू होनी, बी जे पी इसमें सफल हो गई है।
आप लोगों की जो कम्युनिकेशन की भाषा है, संचार की भाषा है, वो हिंदी तो समझते नहीं है, और तो ये क्या है, आप लोग कैसे बात करते हैं?
देखिए, यहाँ हम लोग जो भी यात्री लोग आए हैं या जो भीड़ उमड़ रही है, उनको सिर्फ राहुल गांधी का चेहरा जोड़ रहा है या कांग्रेस पार्टी का सिंबल जोड़ता है। और जो कॉमन कंसर्न है हम सब लोगों का कि ये सरकार जो मौजूदा सरकार है इसको जाना चाहिए या ये देश के समावेशी चरित्र के लिए ठीक नहीं है, ये जो कॉमन कंसर्न है वो हमको जोड़ रहे हैं। इसलिए भाषा बहुत मायने नहीं रखता। हम लोग यहाँ चलते हुए बहुत सारे शुरू में तेलुगु और बाद में तमिल और बाद में मलयाली भाषा का नारा हम लोग सीख चुके हैं। ये जो नारा हम लोग लगाते हैं तो हमको मालूम है कि
क्या आप कोई ऐसा नारा सुना, ऐसा कोई खास जो अच्छा नारा जो आपको लगा हो, हमारे दर्शकों को भी बताना चाहेंगे, मलयाली में या तमिल में, जो भी आपको अच्छा लगा हो, क्योंकि ये भारत जोड़ने की जो यात्रा है इसमें ये नारे बड़े अहम हैं। तो हम हम कोई ऐसा, या अगर आप बताना चाहें तो बता सकते हैं।
अब बहुत सारे नारे हैं, वालकावे वालकावे, राहुल गांधी वालकावे। लोगों ने बताया कि ये इसका मतलब राहुल गांधी आगे बढ़ो, राहुल गांधी जिंदाबाद, ठीक है।
मतलब भी समझाइए।
तो इस तरह के बहुत सारे नारे हैं जो हम लोग सीख ले रहे हैं और भाषा नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन उत्साह जो उनका है आ, लगाने का और जो कॉमन कंसर्न है, तो हमको मालूम है कि ये कोई अच्छी बात होगी जो ये कह रहे हैं और हमको बोलना चाहिए।